हाय दोस्तों, मेरा नाम है Parag Pal और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 स्टेप्स जो कि इंपॉर्टेंट है किसी भी फाउंडेशंस को बनाने के लिए। अगर आपको बिल्डिंग का foundation बनाना है तो बिल्डिंग के फाउंडेशंस को बनाने के लिए ऐसी कौन सी 11 स्टेप्स है जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए, वो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन इस वीडियो में 11 स्टेप समझने से पहले पहले foundation के डायग्राम को समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज होती है foundation की, वो होती है आपकी एक्सकैवेशन, ठीक है, जो हमने यहाँ पे देख रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे कि एक्सकैवेशन मतलब ग्राउंड लेवल से हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले एरिया एक्सकैवेट करते हैं और उसके अंदर फिर हम क्या, क्या करते हैं, फुटिंग बनाते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि ये फुटिंग हम क्यों बनाते हैं। देखिए, फुटिंग हम इसलिए बनाते हैं ताकि हमें अच्छी स्टेबिलिटी मिले, ठीक है। सेकंड चीज है कि foundation हम इसलिए बनाते हैं ताकि जो लोड है, जो बिल्डिंग का लोड है, वो प्रॉपरली किसमें जाए, ग्राउंड में जा सके, ठीक है। थर्ड चीज है foundation में मतलब फुटिंग में हम पीसीसी क्यों देते हैं, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं पीसीसी, ये पीसीसी का स्ट्रक्चर होता है। ये क्यों देते हैं कि इसलिए देते हैं क्योंकि ये क्या करता है, ये एंटी वाटर का काम करता है, ठीक है। एंटी वाटर का काम मतलब क्या कि नीचे ये आपका पूरा ग्राउंड है, तो यहाँ से जो नीचे से वाटर टेबल होता है या फिर जो मॉइस्चर होता है वो आपके फुटिंग में ना जाए, क्योंकि फुटिंग में क्या होता है, रेनफोर्समेंट होता है जो कि कोरोड हो सकता है, ठीक है, जिसके वजह से आपका फुटिंग फेल हो सकता है। अगर फुटिंग ही फेल हो गया तो आपका बिल्डिंग क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा, गिर जाएगा। तो इसी के लिए और सबसे इंपॉर्टेंट चीज स्टेबिलिटी लाने के लिए, मतलब प्लेन सरफेस एरिया बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पीसीसी देते हैं, ठीक है। Now next important thing चीज ये है कि पीसीसी को भी डालने से पहले हम पॉलीथिलीन शीट डालते हैं ताकि वो एक ऐसा फाइबर जैसा काम करे जो पीसीसी को भी डिस्टर्ब ना करे, ठीक है। पीसीसी को भी मतलब प्लेन सीमेंट कंक्रीट स्ट्रक्चर को भी डिस्टर्ब ना करे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्ट्रक्चर जो होता है उसको हम कहते हैं फुटिंग, जो कि हमारा आज का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। जिसमें फुटिंग में बहुत टाइप ऑफ फुटिंग्स आती है दोस्तों। ये होगी नॉर्मल फुटिंग, फिर आती है स्टेप फुटिंग, ठीक है, फिर आती है कंबाइंड फुटिंग, फिर आती है स्ट्रैप फुटिंग। इन, इन सब चीजों के बारे में मैं आपको आने वाले वीडियो में बताने तो वाला हूं ही, बट उसके साथ साथ उनका एस्टिमेशन भी मैं बताने वाला हूं, ठीक है, जिसके माध्यम से आप सब लोगों को काफी अच्छी तरीके से इन सब चीजों को सीखने का चांस मिलेगा, ठीक है। फिर फुटिंग होने के बाद foundation सिर्फ फुटिंग से नहीं बनता है, सिर्फ पीसीसी से नहीं बनता है, foundation बनता है एक्सकैवेशन, ठीक है, excavation plus poly, okay, polyethylene Polythene sheet plus PCC plus footing plus आपका नेक कॉलम। ओके, तो ये जो नेक कॉलम होता है वो आपका यहाँ से स्टार्ट होता है। ओके, वो आपका यहाँ से स्टार्ट होता है और चालू आपका खत्म कहाँ पे होता है, आपके प्लेन प्लिन बीम जो होता है उसके लेवल तक, ठीक है, फ्लोर कॉलम तक। तो ये होता है, या फिर नॉर्मल ग्राउंड लेवल तक जो जाता है उसको कहते हैं नेक कॉलम, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि आपको इतना समझ में आया है। नाउ अभी वो मैं 11 स्टेप्स आपको यहाँ पे बताने वाला हूं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट स्टेज की, वो है land survey of site preparation include soil testing. देखिए दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आप सॉइल टेस्ट नहीं करते हैं, ठीक है, अगर आप सॉइल टेस्टिंग नहीं करते हैं तो हो सकता है आपका स्ट्रक्चर फेल हो जाए, ठीक है। और इस फेल स्ट्रक्चर को बचाने के लिए ही एक सिविल इंजीनियर यही सजेस्ट करेगा कि जहां पे भी जिस भी एरिया में आप बिल्डिंग बना रहे हो उस एरिया की सॉइल टेस्ट करना बहुत जरूरी होता है। अगर आप फुटिंग foundation बना रहे हो तो पहले उस एरिया का सॉइल टेस्ट करो। अगर वो ब्लैक कॉटन सॉइल है तो दोस्तों वहां पे आपको हेवी foundation करना भी बहुत जरूरी पड़ेगा, या फिर दूसरे टाइप ऑफ ट्रीटमेंट आपको वहां पे देनी पड़ेगी, क्योंकि ब्लैक कॉटन सॉइल क्या होती है, स्वेल होती है और कॉन्ट्रैक्ट भी हो, कॉन्ट्रास्ट भी होती है, जो उसका बिहेवियर है, ठीक है। अगर मुरुम, मुरुम एरिया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर हार्ड रॉक है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर वाटर टेबल है तो भी दिक्कत है। तो ये सारी चीजें लैंड सर्वे, ठीक है, जिसमें आपको सॉइल, जैसे सॉइल का टेस्टिंग आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, ठीक है ना। उसके बाद मार्किंग एंड लेआउट। जब भी आप foundation बना रहे हो तो आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप प्लान के हिसाब से मार्किंग करें और प्रॉपर लेआउट डालें। अगर आप गलत लेआउट डालेंगे तो आपका घर भी गलत तरीके से बनेगा, जो भी आप बिल्डिंग बनाने वाले हो वो गलत तरीके से बनेगी, जिसके वजह से आपको ही आगे दिक्कत होगी। ओके, देन थर्ड है आपका excavation according to drawing. Drawing में जितना डेप्थ ऑफ foundation बताया गया है, मतलब यहां से लेके यहां तक, जिसको मैंने कहा है एक्सकेवेशन डेप्थ या फिर डेप्थ ऑफ foundation, ठीक है, डेप्थ ऑफ foundation जो बताया गया है उतना ही आपको डेप्थ ऑफ foundation रखना है, उससे ज्यादा नहीं रखना है, ठीक है। नहीं तो क्या होगा, आप ज्यादा डेप्थ ऑफ foundation रखेंगे उसमें कॉलम, नेक कॉलम ब्रेक होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, मतलब ये वाला कॉलम यहां से टूट भी सकता है, ठीक है। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है ना। उसके बाद Dewatering through hydraulic pump, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बोलूंगा अगर आप foundation बना रहे हो तो। देखिए, आपने बहुत बार देखा होगा कि बारिश के टाइम में आप foundation बना रहे हो और, अ, मतलब फुटिंग कर रहे हो और उस टाइम में बारिश आती है और पूरा एक्सकेवेशन एरिया जो आपने, अ, इसको जो, इसको, जो एक्सकेवेशन हम करते हैं ना उसको ट्रेंचेस कहते हैं। तो ये ट्रेंच क्या हो गया, पूरा भर चुके हैं। तो उन ट्रेंचेस में से हम लोग क्या करते हैं, पानी निकालते हैं और उसके बाद फुटिंग डालते हैं। अगर आप पानी नहीं निकालेंगे, डायरेक्ट फुटिंग करेंगे, तो आपको ये दिक्कत आएगी कि आगे चल के आपका स्ट्रक्चर अनडुलेशंस क्रिएट करेगा, मतलब जमीन के अंदर जाता रहेगा। ओके, तो इसलिए हमेशा अगर आपके foundation में पानी भर चुका है तो उसको पहले निकाल लीजिए, उसके बाद ही कंस्ट्रक्शन कीजिए, ठीक है। फिर termite control, anti termite solution is spread below the PCC, ठीक है। मतलब आप जो पॉलीथिलीन शीट डाल रहे हो उसके नीचे और उसके ऊपर, दोनों के ऊपर आपको टर्माइट कंट्रोल डालना बहुत जरूरी है, जिसके वजह से क्या होता है, आपका स्ट्रक्चर सेफ रहता है, ठीक है। Then next है पॉलीथिलीन शीट। आपको पॉलीथिलीन शीट यूज करना है ताकि जो पानी है वो आपके स्ट्रक्चर के अंदर ना चला जाए, ठीक है। फिर प्लेन सीमेंट कंक्रीट मतलब पीसीसी, उसका रेशियो हमेशा one is to four is to eight आप ट्राई करो रखने का, मतलब one bag of cement, four, uh, mix of the fine aggregate and eight mix of the coarse aggregate, ठीक है। और उसकी थिकनेस हमेशा दस से पंद्रह सेंटीमीटर होनी ही चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है footing reinforcement, neck column reinforcement. जो भी आप इसमें स्टील बार डालने वाले हो, मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूं, सॉरी मैं आपको ये दिखा भी देता हूं कि इसमें जो आप इस टाइप से जो रेनफोर्समेंट डालने वाले हो, ठीक है, ओके, ऐसे ये भी मैं आप अभी सारे आप, आप लोगों को बताने वाला हूँ। ये जो रेनफोर्समेंट आप डालने वाले हो, ठीक है, ये रेनफोर्समेंट आपको अच्छे तरीके से एज पर ड्राइंग आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। फिर उसके बाद प्रॉपर शटरिंग आपको करनी पड़ेगी, प्रॉपर कंक्रीटिंग करनी पड़ेगी, प्रॉपर डी शटरिंग करनी पड़ेगी। ओके, शटरिंग मतलब क्या, अगर ये नेक कॉलम बनाना है, फुटिंग बनानी है, तो उसके बगल में हम लोग क्या लगाते हैं, शटरिंग लगाते हैं ताकि उसको प्रॉपर शेप मिले। Okay, right, okay. D shuttering मतलब क्या, जब ये कंक्रीट अपनी स्ट्रेंथ गेन कर लेता है उसके बाद इन चीजों को हम यहां से क्या कर लेते हैं, निकाल लेते हैं, ठीक है। इन चीजों को हम यहां से क्या कर ले, निकाल लेते हैं, ओके। और कंक्रीटिंग मतलब क्या, कंक्रीटिंग मतलब शटरिंग लगाने के बाद हम लोग इसमें कंक्रीट डालते हैं। तो कंक्रीट आपको बहुत हाइट से नहीं डालना है, नॉर्मल हाइट से डालना है, और उसके बाद हाइड्रो जो आपका वाइब्रेटर मशीन होता है उससे वाइब्रेट करके इसको प्रॉपर स्टेबल करना है, ठीक है, जिसके वजह से आपको क्वालिटी मिलेगी, आपकी वर्केबिलिटी इंप्रूव होगी, ठीक है। फिर उसके बाद ये मोस्टली बहुत लोग कम लोग करते हैं, जैसे कि bitumen paint, okay, bitumen paint To all of the surface of the footing and neck column. मतलब शटरिंग निकालने के बाद, डी शटरिंग करने के बाद आपको उस फेस में प्रॉपर तरीके से बिटुमिन पेंट लगाना है ताकि पानी कॉलम के अंदर ना जाए, नेक कॉलम के अंदर ना जाए, फुटिंग के अंदर ना जाए, ठीक है। और उसके बाद फिर बैक फिलिंग। बैक फिलिंग मतलब क्या, अब ये नेक कॉलम बनने के बाद इन सब जगहों में, इन सब जगहों में फिर मुरुम, ओके, जो हार्ड मटेरियल है, ठीक है, वो यहाँ पे फिल कर दिया जाए ऐसे, ठीक है, ताकि इनको साइड स्टेबिलिटी मिले और उनको हुम्मस के तरफ से, मतलब जो हुम्मस होता है उससे अच्छे तरीके से इसको क्या किया जाए, टैप किया जाए और इसको लॉक कर दिया जाए यहाँ पे, ठीक है। तो ये थी मेजर 11 स्टेप्स जो आपको इंपॉर्टेंट होती है फाउंडेशंस, किसी भी बिल्डिंग का फाउंडेशंस बनाने के लिए। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।